नमस्कार दोस्तों, मैं Alpesh Joshi स्वागत से एक बार फिर आपके बीच में एक नया एस्ट्रोलॉजी का टॉपिक लेके। और आज इस वीडियो में मैं वो चार राशि जो हैं, वृश्चिक राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि और मीन राशि, इन पांच राशियों की मैं बात करने वाला हूँ कि इन पांच राशियों के लिए surya ka gochar किस तरीके का रहने वाला है। इस वीडियो में मैं पूरी बात करूंगा। तो वृश्चिक लगन और वृश्चिक राशि अगर आपकी है तो आपके लिए जो सन अभी ट्रांजिट करेंगे वो धनु राशि में करेंगे, जो कि सन लगन और राशि से आपके सेकंड हाउस में आती है। तो सन का ट्रांजिट वृश्चिक राशि और वृश्चिक लगन वालों के लिए सबसे सर्वश्रेष्ठ समय रहेगा। धन वृद्धि के हिसाब से, पदोन्नति के हिसाब से, सामाजिक कार्यों में उत्साह हिस्सा लेने के हिसाब से, या कुछ आपके रुके हुए काम थे पैसों से रिलेटेड वो पूरे होंगे, धन आने के सोर्स बनेंगे। नया काम स्टार्टअप करना चाहते हैं, पैसे अरेंज नहीं हो पा रहा था, अरेंज हो सकता है। इसके समय से बहुत अच्छा समय है। अपनी वाणी का बहुत संयम रखिएगा, वाणी के कारण काम बिगड़ सकते हैं, ये भी एक नेगेटिव पॉइंट है। धनु राशि वाले, सूर्य आपके लिए आपके लगन से थोड़े बहुत कमज़ोर तो ज़रूर होंगे। जैसे कि लगन में जब सूर्य आ जाते हैं, इसलिए मैं इसको कमज़ोर कह रहा हूँ, तो व्यक्ति के अंदर थोड़ा ईगोइस्टिक नेचर दे देते हैं। पर लगन का सूर्य व्यक्ति को ये आपके पंचमे सॉरी नव, आपके लगन से और राशि से अगर देखें तो नौवें भाव के स्वामी होकर आपके लगन में गोचर करेंगे, जो कि कहीं ना कहीं आपको अगर आप कोई आपके ब्रेक्स थे किसी काम में वो पूरे होंगे, भाग्य का साथ मिलेगा। का जो अटके हुए काम थे वो हंड्रेड परसेंट पूरे होने के योग्य हैं। और आपको कहीं ना कहीं ईश्वर का साथ मिलेगा, ईश्वर की कृपा मिलेगी। अपनी ईगो को, अपने घमंड को पीछे रख के काम करेंगे तो ये समय आपके लिए सबसे सर्वश्रेष्ठ रहेगा। चाहे वो नौकरी के हिसाब से लें, चाहे प्रमोशंस के हिसाब से लें, चाहे धन के हिसाब से। ये मेरा आपसे वादा है। बस अपने ईगो को बीच में मत आने देना। ये हंड्रेड परसेंट है कि कोई ना कोई आपके साथ ऐसी चीज़ें होंगी जो आपकी ईगो पे आएंगी, उसके कारण अपना पैर पे अपने आप कुल्हाड़ी मार सकते हैं, तो इसका थोड़ा सावधानी रखिएगा। और अगर मकर राशि वालों के लिए मैं बात करूं तो सूर्य अष्टमेश होके बारहवें घर में गोचर करेंगे, इसलिए मैं इनके लिए अच्छा कह रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर विपरीत राजयोग बनाएंगे। विपरीत राजयोग जब भी कोई ग्रह बनाता है छः आठ बारह से छः आठ बारह में बैठ जाता है, तो बहुत अच्छी कंडीशंस होता है। पर हाँ, अगर आपका लग्नेश कुंडली में अच्छा बैठा है शनि मकर लगन और मकर राशि वालों के लिए, तो ये उनको अच्छा फल देगा सूर्य, भले उसका अति शत्रु एट्थ हाउस में लगन के मित्र नहीं है भले सूर्यदेव शनि के, पर तब भी आपको कहीं ना कहीं अच्छा प्रभाव देते हुए दिखाई देंगे। आपके जो काम जब से बिगड़ रहे थे या कुछ ना कुछ आपको खुशखबरी ये दे सकते हैं। बट हाँ, बारहवां शुक्र सूर्य आपका जाएगा तो थोड़ा अपने हेल्थ का बहुत ध्यान रखिएगा, आंखों का, पेट का और एलर्जीज आपको परेशान कर सकती हैं, तो इस बात के सबसे ज़्यादा सावधानी रखिएगा मकर राशि मकर लगन वाले। और ये समय आपको विदेश यात्रा के लिए प्रयास कर रहे थे तो वो आप उसमें सफलता आपको मिल सकती है। पासपोर्ट वीज़ा रुका हुआ था तो वो काम पूरा हो सकता है। कुंभ लगन वालों के लिए शादी के रिश्ते आ सकते हैं, शादी के पर्सपेक्टिव से बहुत अच्छे समय है। पर अगर कोई विवाहित लोग हैं तो अपने रिलेशनशिप्स का थोड़े बहुत मेंटेन रखें, क्योंकि आपके ईगो के कारण ही आपकी, आपके वही है कि आत्मसम्मान आ जाता है ना जहाँ, वहाँ चीज़ें बिगड़ जाती है। तो वहाँ पर बिगड़ने की कोशिश रहेंगी, आपके जी, जीवन साथी के साथ आपके मन मुटाव हो सकते हैं। ये एक नेगेटिव पॉइंट है। और ये मीन राशि वालों के लिए जो लोग सरकारी नौकरी के स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं, कोई भी तैयारी कर रहा है, सबसे सर्वश्रेष्ठ है मीन राशि वालों के लिए। धन आने के हिसाब से भी देखे जाए, किसी भी हिसाब से देखा जाए, सबसे अच्छा है मीन राशि के छठे घर में जब सूर्य आएंगे तो अपने हेल्थ का तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा, गाड़ी धीरे चलाइएगा, बाकी समय आपको बहुत ऊंचाइयाँ दे सकता है। जब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।